Hello friends, welcome back. आज मैं बात करूंगा adani wilmar का। इस स्टॉक को डिस्कस करने का रीज़न है कि आपको ये बताना कि अगर आप टेक्निकल के ऊपर अपनी एक्सपर्टाइज रखते हैं तो कितना आसान है किसी भी स्टॉक के बॉटम को आइडेंटिफाई करना। आप बॉटम में बाई करके टॉप के ऊपर सेल कर सकते हैं। इस स्टॉक को मैंने एज एग्जांपल के रूप में लिया है, तो ये बाई और सेल का रिकमेंडेशन नहीं है। आपका पर्पस यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ सीखना है। जो लोग चैनल के ऊपर नए हैं उनको बता दूं कि मैं एक बॉटम बायर हूँ। मैं हमेशा अच्छे स्टॉक को बॉटम में आइडेंटिफाई करता हूँ। इसके लिए मैं टेक्निकल के ऊपर मेहनत करता हूँ और किस तरीके से करता हूँ वो चीज़ मैं आपको दिखाना चाहूँगा। तो ये है ट्रेडिंग व्यू, और अगर आप देखोगे तो यहाँ पे मल्टीपल वॉच लिस्ट मेरे पास हैं, जैसे Nifty 1000, Nifty small cap 250, Nifty small cap 400, Nifty 100, Nifty 200, Nifty 500। मैं एक एक करके इन सारे वॉच लिस्ट में जितने भी सारे स्टॉक हैं उनको देखता हूँ। उसका फ़ायदा ये होता है कि मेरे से कोई भी स्टॉक बॉटम में मिस नहीं होता। जो भी स्टॉक मुझे अच्छा लगता है, जिसको मैं मॉनिटर करना चाहता हूँ, उसको मैं अपने इस वॉच लिस्ट में स्टॉक अंडर वॉच में डाल देता हूँ, और जिसको बाय करना होता है उसको मैं स्टॉक टू बाय में डाल देता हूँ। इस तरीके से मैं काम करता हूँ। रोज़ के 500 से 1000 चार्ट देखने के बाद जो भी चार्ट मुझे अच्छा लगता है उसको मैं यूट्यूब का जो मेरा कम्युनिटी है, ज्वाइन बटन है, वहाँ पे मैं पोस्ट करता हूँ। जैसे 3 दिन पहले मैंने adani wilmar को लेकर पोस्ट किया था कि यहाँ पे राउंडिंग बॉटम बन रहा है, फॉलिंग वेज का कंफर्मेशन हो रहा है, स्टॉक में रैली आ सकती है, तो आप इस स्टॉक की एनालिसिस करें। यहाँ पे मेरा पर्पस ये होता है कि आप खुद चार्ट को देखें, समझें और अपनी जो स्किल है, अपनी जो एक्सपर्टाइज है टेक्निकल के ऊपर बढ़ाएं। अब हम वापस से आते हैं इसके डेली टाइम फ्रेम के ऊपर और ये समझने की कोशिश करते हैं कि यह स्टॉक ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा। कोई भी स्टॉक ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा, अगर आप चार्ट को समझोगे तो आपको यहाँ पे पूरी तरीके से दिखाई देता है कि इस स्टॉक में हो क्या रहा है। ओके, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये जो स्टॉक है एक लंबे अप ट्रेंड में था, यहाँ से एक बड़ा अप ट्रेंड था, उसके बाद यहाँ पे गिरावट आनी शुरू हो गई, यानी डाउन ट्रेंड यहाँ पे शुरू हो गया। अब डाउन ट्रेंड कहाँ पे खत्म होगा ये हमें कैसे पता चलेगा? ये हमें पता चलेगा फॉलिंग वेज से और राउंडिंग बॉटम से। फॉलिंग वेज हमें ये बताएगा कि स्टॉक में फर्दर गिरावट नहीं होगा, राउंडिंग बॉटम हमें ये बताएगा कि स्टॉक में एक्युमुलेशन हो रहा है, यहाँ पे स्मार्ट बाइंग हो रही है। फॉलिंग वेज को मैंने मल्टीपल टाइम डिस्कस कर दिया है तो यहाँ पे डिस्कस नहीं करूँगा। फिलहाल मैं अभी यहाँ पे राउंडिंग बॉटम की बात करूँगा। तो अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पे ये जो एक चार्ट पैटर्न बनने की कोशिश हो रही है ये है लेफ्ट शोल्डर, ये पूरा का पूरा हेड, और यहाँ से ये से बनेगा ये पूरा हेड, और यहाँ से एक राइट शोल्डर बन सकता है। लेकिन फिलहाल अभी जो पैटर्न बन रहा है ये बन रहा है राउंडिंग बॉटम। अब राउंडिंग बॉटम कैसे बनता है इस चीज़ को हमें समझना है। राउंडिंग बॉटम में होता क्या है कि स्टॉक में एक बड़ा डाउन ट्रेंड आएगा, उसके बाद स्टॉक एक रेंज में ट्रेड करने लगेगा। ये, ये होता है दूसरा स्टेज। फर्स्ट स्टेज जो होता है डाउन ट्रेंड, और दूसरा स्टेज होता है एक्युमुलेशन, और तीसरा स्टेज होता है अप ट्रेंड। ओके, तो जो एक्युमुलेशन वाला स्टेज है उसको हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि ये एक्युमुलेशन है, यानी राउंडिंग बॉटम अपने सेकेंड स्टेज में है। इसको आइडेंटिफाई करने का तरीका है कि आप निचले लेवल पे देखोगे तो यहाँ पे स्टॉक एक रेंज में ट्रेड करेगा और multiple bullish chart pattern form होने शुरू हो जाएंगे। तो आप देखो एक बड़े डाउन ट्रेंड के बाद यहाँ पे जो ये बड़ा डाउन ट्रेंड था उसके बाद स्टॉक एक रेंज में ट्रेड करने लगा है। ओके, तो मुझे अगर बाय करना हो तो मैं कहाँ बाय करना पसंद करूँगा? डेफिनेटली यहाँ पे जो इसका सपोर्ट वाला रेंज है यहाँ पे मैं बाय करना पसंद करूँगा। और मैंने यहाँ पे बाय किया भी था, और जो लोग मेरे स्टूडेंट वाले लर्निंग ग्रुप में हैं उनको पता होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखो ये जो होता है ये होता है एक्युमुलेशन, और यहाँ पे आप निचले लेवल पे देखोगे तो मल्टीपल बुलिश चार्ट पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा है। यहाँ पे कैसे हो रहा है मैं आपको दिखा दूँ, ये यहाँ पे ये डब्ल्यू पैटर्न बन रहा है। निचले लेवल पे इस तरीके का अगर मल्टीपल डब्ल्यू पैटर्न बने तो इसका पर्पस ये है कि निचले लेवल पे एक्युमुलेशन काफ़ी तेज़ी से हो रहा है और यहाँ पे बाइंग हो रही है। कौन सी बाइंग? स्मार्ट बाइंग। और एक बार जब ये एक्युमुलेशन ओवर हो जाएगा तो फिर से स्टॉक में बड़ी रैली आएगी और स्टॉक वहीं पे पहुंचेगा जहां से इसको नीचे लाया गया है। यानी कहां से नीचे आया है? यहाँ से, तो 800 से नीचे आया है, वापस से ये 800 पे जाएगा। ओके, अगर ये 800 के ऊपर जाता है तो यहाँ से कितना परसेंट गेन है? यहाँ से ये 100% से ज़्यादा का गेन है, और तब जाकर ये जो स्टॉक है ये पूरा राउंडिंग बॉटम कंप्लीट करेगा। तो ये तरीका होता है Stock Market में काम करने का। आपको टेक्निकल के ऊपर मेहनत करनी पड़ेगी, आपको फंडामेंटल को समझना पड़ेगा, और फंडामेंटल को भी हम समझ लेते हैं। कुछ लोग ये बोलेंगे कि मनीष भाई ये जो है स्टॉक भी काफ़ी महंगा है, आरओसी बहुत अच्छा नहीं है। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि कुछ समय पहले तक अगर आपने जोमेटो को देखा होगा तो जोमेटो जो था एक बेकार कंपनी था, जोमेटो लॉस मेकिंग कंपनी थी। लेकिन आप देखो कि किस तरीके से यहाँ पे पैटर्न फॉर्म हो रहा था, यानी जो स्मार्ट लोग थे उनको पता था कि आगे चलकर ये प्रॉफिटेबल होने वाला है, आगे चलकर इसमें बड़ी रैली आएगी। तो Stock Market में मैं टेक्निकल के ऊपर ज़्यादा फोकस करता हूँ, बशर्ते कुछ कंडीशंस होने चाहिए। जैसे आ, मुझे प्रमोटर अच्छे चाहिए, यानी जो प्रमोटर एक्सपीरियंस हैं, जिनको बिजनेस की समझ है, तो अब मैं ऐसे प्रमोटर पे दांव लगाना पसंद करता हूँ। तो अगर यहाँ पे हम सीधे शेयर होल्डिंग में जाएँ और शेयर होल्डिंग में देखें तो यहाँ पे प्रमोटर के पास 88% की होल्डिंग है, पब्लिक के पास सिर्फ 11% की होल्डिंग है। प्रमोटर ने मैक्सिमम होल्डिंग अपने पास रखा है। हो सकता है कि आगे चलकर इनको अपनी होल्डिंग यहाँ पे कम करना पड़े, तो वो कोई बड़ी बात नहीं है। फिलहाल यहाँ पे इक्विटी कैपिटल जो है बहुत ज़्यादा डाइल्यूट नहीं हुआ है, रिजर्व लगातार बढ़ रहा है। इसके अलावा सी डब्ल्यू I P भी यहाँ पे काफ़ी अच्छा है, इन्वेस्टमेंट भी ठीक है, अच्छी बैलेंस शीट है। और प्रॉफिट एंड लॉस की बात करें तो यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो है लगातार मार्च 2023 के बाद से बढ़ रहा है और यहाँ पे सेल में बहुत ज़्यादा गिरावट नहीं हुई है, सेल भी यहाँ पे ठीक है। तो सारी चीज़ें कुल मिलाकर यहाँ पे ठीक है और टेक्निकल भी यहाँ पे इस चीज़ को कंफर्म कर रहा है कि यस, कि यहाँ पे एक बड़ी रैली है, तो डेफिनेटली स्टॉक ऊपर जाना चाहिए। लेकिन मैं एक चीज़ और बता दूं कि अगेन आप कोई भी डिसीजन अपने रिस्क पर लेंगे। मेरा पर्पस आपको सिर्फ इतना बताना है कि बिजनेस, फंडामेंटल, टेक्निकल तीनों को कंबाइन करके अगर किसी स्टॉक को बाई किया जाए तो लॉस होने के चांसेस कम हैं। Thank you so much.